Guys and welcome to the channel. कैसे हैं आप सभी? लेकर आई हूँ आपके लिए आज की tarot card reading को, जो कि जनरल बेसिस पे है एंड जनरल तरीके से ही देखिएगा। और लेकर आई हूँ इस रीडिंग को, जो कि इस चेक करूँगी आज की tarot card reading में कि क्या कुछ एनर्जीज मुझे आज आपके रिलेशन के लिए मिल रही है, आपके रिलेशन के लिए जो भी एनर्जीज गाइस मुझे यहाँ पे मिलेगी मैं उसे कहीं कंटिन्यू करूँगी और चेक करूँगी क्या कुछ एनर्जीज आज मुझे मिल रही है। सबसे पहले एनर्जीज को ले लेती हूँ, क्या एनर्जीज मिल रही हैं आज मुझे आपके रिलेशन में, आपको लेकर या फिर आपके पर्सन को लेकर, किस भी चीज़ को लेकर क्या एनर्जीज मुझे यहाँ पे मिल रही हैं, लेने की कोशिश करूँगी। Okay, wow, the lovers. Okay, कहीं ना कहीं मुझे ऐसे लग रहा है जो वन कार्ड है ना, जो फर्स्ट कार्ड है, यही कहीं ना कहीं अपने आप में बहुत ज़्यादा इनफ है आज की एनर्जीज को लेने के लिए। Wow, the bottom card is sun, okay, and three of cups. कहीं ना कहीं बहुत ब्यूटीफुल एनर्जीज गाइस, कहीं ना कहीं मुझे मिरेकल टाइम मुझे आता हुआ नजर आ रहा है। आप खुद ही देख सकते हैं कितने ज़्यादा सुंदर ब्यूटीफुल कार्ड आज की tarot card reading में अपने आप से ही खुलकर आ गए हैं। एंड कहीं ना कहीं मुझे इंडिकेशन दे रहे हैं कि बहुत बड़ा जो चेंज है, बहुत बड़ा बदलाव कहीं ना कहीं आपके रिलेशन में आने वाला है। बहुत ही बड़ा बिग चेंज जो कि शायद कहीं ना कहीं आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे अपने पर्सन की तरफ से। आपके पर्सन की तरफ से गाइस मुझे यहाँ पे एनर्जीज मिल रही हैं, कोई खुशी आपको मिलती हुई मुझे नज़र आ रही है, कोई तो आ, बहुत बड़ी खुशी मिल सकती है आपको अपने पर्सन की तरफ से, कोई कमिटमेंट, कोई प्रपोजल या फिर आ, कुछ भी हो सकता है, रियूनियन एनर्जीज भी हो सकती हैं। यानी कि देखूँ मैं तो बहुत ही जल्द नेक्स्ट कुछ ही घंटों में मुझे यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग एनर्जीज मिल रही हैं आपके पर्सन की तरफ से। सो बहुत ही ज़्यादा बिग डिसीजन आपके पर्सन कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है लेते हुए नज़र आ रहे हैं आपके रिलेशन के लिए। और वो भी बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं गाइस एकदम मुझे ऐसी एनर्जीज मिल रही है कि बहुत ही पॉजिटिविटी है आज कुछ इस रीडिंग में, बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव रहने वाली है रीडिंग। I don't know किसकी एनर्जीज यहाँ पर है एंड आप प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। एंड बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग एनर्जीज आपके पर्सन की तरफ से भी मिल रही है ना आपकी तरफ से मिल रही, मिल रही है कि कुछ तो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव आपके रिलेशन में होने वाला है। सो चेक करती हूँ क्या कुछ होने वाला है, क्या कुछ चीज़ें हैं। ओके, टेन ऑफ वॉन्ड्स, कहीं ना कहीं बहुत डीप पेन भी नज़र आ रहा है। कहीं ना कहीं मुझे खुशी तो नज़र आ रही है कि कोई बड़ा चेंज जो है आपके रिलेशन में आपका इंतज़ार कर रहा है, कोई बहुत बड़ी खुशी इंतज़ार कर रही है जो इसमें आप भी बहुत ज़्यादा हैप्पी होने वाले हो, खुश होने वाले हो। और आप और आपके पर्सन जो है ना वो एक दूसरे के बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ पर नज़र आ रहा है क्लोजर आ जाएंगे, बहुत ज़्यादा हैप्पी फील करेंगे। बट कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा डीप पेन भी मुझे नज़र आ रहा है आपके पर्सन का कि किसी बात को लेकर बहुत ज़्यादा आपके पर्सन डीप पेन में भी है। हो सकता है इस वक्त बहुत ज़्यादा मुझे वो गुस्से में भी नज़र आ रहे हैं। तो क्यों ऐसी एनर्जीज आ रही हैं आपके पर्सन की? Knight king of pentacles and ten of swords, कहीं ना कहीं गुस्से में भी हैं आपके पर्सन, नाराज़ भी हैं, उदास भी हैं, अकेलापन भी महसूस कर रहे हैं। आपकी तो बहुत ज़्यादा उन्हें आज याद आ रही, बहुत ज़्यादा। तो ऐसा क्या हो गया है कि आज आपके पर्सन इतना ज़्यादा आपको मिस कर रहे हैं और तुरंत उन्होंने फैसला ले लिया कि वो आपकी लाइफ में बहुत जल्द से जल्द वापस आ जाएंगे, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगाना चाहते हैं वो। आ, किंग ऑफ पेंटिकल्स, बिल्कुल आपके पर्सन जो है ना डिसीजन ले चुके हैं। कहीं ना कहीं अगर वो थर्ड पर्सन सिचुएशन में थे तो आज डेफिनेटली मुझे वो बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं कि बहुत जल्द वो थर्ड पर्सन सिचुएशन से बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं। उनकी लाइफ में जो भी इश्यूज हैं जो उन्हें और आपको सेपरेट करने की कोशिश कर रहे थे, वो सारी चीज़ें मुझे फिनिश होती हुई नज़र आ रही हैं। न्यू बिगनिंग, एक नई शुरुआत, कहीं ना कहीं एनर्जीज मिल रही हैं कि आपके पर्सन बहुत जल्द आपकी लाइफ में कम बैक हो रहे हैं, बिल्कुल रेडी हैं। एंड मुझे लग रहा है कि यहाँ पे बहुत जल्द वो आपको कोई कॉल मैसेज करेंगे या फिर हो सकता है उनका कोई कॉल मैसेज ना आए, वो खुद ही आपकी लाइफ में जो है वो कम बैक हो जाएगा। क्योंकि बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ मैजिकल एनर्जीज कहीं ना कहीं नज़र आ रही हैं, डिवाइन एनर्जीज नज़र आ रही हैं, सन के कार्ड की एनर्जी है, कुछ तो बहुत पॉजिटिव है आपके रिलेशन में, जिसकी भी एनर्जीज हैं ये। किंग ऑफ कप्स, ओके, देखती हूँ कुछ और एनर्जीज को, क्यों आपके पर्सन जो है आज उन्होंने अचानक से ये डिसीज़न लिया, क्योंकि जो डिसीज़न है आपके पर्सन का बहुत दिनों से वो लेना चाहते थे कि वो आपकी लाइफ में कम बैक हो जाए, बट उनकी लाइफ में जो इश्यूज थे उस वजह से वो नहीं ले पा रहे थे। बट अभी अचानक से क्या हुआ है जो आपके पर्सन अचानक से आपकी लाइफ में आने, ओके, बहुत ज़्यादा हाई फ्लो में एनर्जीज हैं, बहुत कुछ कहना चाहते हैं आज cards. Okay, queen of wands, कहीं ना कहीं थर्ड पर्सन के साथ हो सकता है आज आपके पर्सन की कोई आर्ग्यूमेंट हो गई हो, कोई ब्लेम हो सकता है थर्ड पर्सन ने आपके पर्सन को किया हो, जिस वजह से आज आपके पर्सन जो है ना बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रहे हैं, दुखी हो रहे हैं। एंड कहीं ना कहीं दुखी वो उस बात से कम दुखी हो रहे हैं कि थर्ड पर्सन के साथ उनकी आर्ग्यूमेंट्स हो गई हों, उस बात से वो ज़्यादा दुखी हो रहे हैं कि आपसे वो दूर हैं, आपसे आज वो बहुत कुछ कहना चाहते हैं, बहुत सी चीज़ें हैं जो वो आपसे कहना चाहते हैं, उनके मन में चल रही हैं बहुत सी चीज़ें कि वो आपसे कुछ कहना, कुछ समझाना चाहते हैं, नई शुरुआत करना चाहते हैं, बट कह नहीं सकते क्योंकि पास्ट में शायद उन्होंने आपके साथ जो मिसबिहेव किया है ना, आज वो मिसबिहेव उन्हें अलाउ नहीं कर रहा है कि वो आपकी लाइफ में आपसे कांटेक्ट करें और आपसे कुछ कहें कि आपको समझाएं कि क्या कुछ वो है, बहुत ज़्यादा वो आज डीप पेन में है या फिर आज आपको बहुत ज़्यादा वो मिस कर रहे हैं। टेम्परेंस, कहीं ना कहीं गॉड से बहुत ज़्यादा प्रे कर रहे हैं आज आपके पर्सन। एंड कहीं ना कहीं एक स्ट्रिक्ट डिसीज़न भी उन्होंने ले लिया है, बिल्कुल स्ट्रिक्ट डिसीज़न लिया है उन्होंने, बहुत लॉन्ग टाइम से लेने की कोशिश कर रहे थे। देखती हूँ किस बारे में है वो डिसीज़न, क्या डिसीज़न हो सकता है आपके पर्सन का, क्या वो स्टेप है, क्या कदम है वो जो आपके पर्सन ने ले लिया है। गाइस, पर्सनल tarot card reading के लिए स्क्रीन पे आ रहे व्हाट्सअप नंबर पे आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। The magician, okay, seven of pentacles, बहुत सोचा आपके पर्सन ने, बहुत समझा। एंड कहीं ना कहीं जो आर्ग्यूमेंट्स उनके थर्ड पर्सन के साथ हो रही है ना गाइस, उससे आपके पर्सन बहुत ज़्यादा मुझे यहाँ पे लग रहा है परेशान हो चुके हैं। आ, कहीं ना कहीं थर्ड पर्सन को वो रिस्पॉन्सिबल मानते हैं कि आप लोग सेपरेट हो गए, थर्ड पर्सन ने कहीं ना कहीं उनके साथ फेयर नहीं किया, ठीक नहीं किया, बट उसके बावजूद कहीं ना कहीं हो सकता है थर्ड पर्सन का करियर हो सकता है, फैमिली हो सकती है, फ्रेंड्स हो सकते हैं, इशी कोई भी हो सकता है, वो कहीं ना कहीं सारी चीज़ों को जो है ठीक करने की कोशिश कर रहे थे या फिर सोच रहे थे कि चलो जो भी चीज़ें हैं किसी तरीके से वो अपना जो काम है उसे कर रहे थे, कोशिश कर रहे थे, बट कहीं ना कहीं अब जो चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा आपके पर्सन के लिए कहीं ना कहीं चीज़ें जो है टफ बन रही थी या फिर डिफ़िकल्ट हो रही थी, आपके पर्सन बर्डन महसूस कर रहे थे, दबाव महसूस कर रहे थे, तो आपके पर्सन सिचुएशन से बाहर आना चाहते हैं बहुत जल्द। और अब तो जैसे हो सकता है वो आपकी लाइफ में बहुत जल्द वापस आ जाए, कम से कम थर्ड पर्सन की लाइफ से मुझे वो टोटली आउट होते हुए नज़र आ रहे हैं। कोई मैजिशियन एनर्जीज मुझे यहाँ पे नज़र आ रही हैं कि बहुत ज़्यादा आपके पर्सन जो है ना एकदम से उनका क्विक डिसीज़न होगा, अचानक का डिसीज़न होगा। आ, शायद थर्ड पर्सन भी बहुत ज़्यादा शॉक होगा इस डिसीज़न को सुन करके। अब अब उन्होंने बस फैसला ले लिया है और वो किसी की सुनना नहीं चाहते हैं, बिकॉज कहीं ना कहीं उन्हें बहुत ज़्यादा फुल कॉन्फिडेंस है अपने ऊपर कि अब वो जो फैसला उन्होंने लिया है वो गलत फैसला नहीं है, रॉन्ग फैसला नहीं है। कहीं ना कहीं अपने से भी ज़्यादा भरोसा इस वक्त उन्हें आपके ऊपर हो रहा है, बिकॉज कहीं ना कहीं पास्ट में कुछ चीज़ें हैं आपकी जिनको वो याद करते हैं तो बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं दुखी हो जाते हों या फिर शायद रो देते हों कि आपने शायद पास्ट में उनके साथ कुछ बहुत ज़्यादा अच्छा किया है। तो हम जब किसी चीज़ को याद करते हैं कि हमारे साथ में पास्ट में किसी व्यक्ति ने कुछ बहुत अच्छा किया होता है और अगर हमने उसे थैंक ना बोला हो या फिर बल्कि थैंक बोलने के बजाय किसी वजह से हर्ट और कर दिया हो, हर्ट कर दिया हो, तो कहीं ना कहीं आपके जो पर्सन है इस बात का उन्हें दुख है कि जिस इंसान ने मेरे ऊपर इतना ज़्यादा भरोसा किया और मैंने उसने मुझसे कमिटमेंट मांगा और शायद उन्होंने आपको कमिटमेंट दिया, उसे फुलफ़िल नहीं किया, उस बात का आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा दुख है, बर्डन है। कहीं ना कहीं इस बर्डन को ना वो चाहते हैं कि आ, बहुत आ, कर लिया आपने अपनी तरफ से एफर्ट्स, आपकी तरफ से आप जितने एफर्ट्स कर सकते थे गाइस, आपके पर्सन को आज ऐसा फील होता है कि आप कर चुके हो, अब आपके पर्सन की बारी है, अब इस पर्सन की बारी है जो खुद से इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को निभाना चाहते हैं कि मैंने जो भी प्रोमिसेस किए थे वो मैं वो फुलफ़िल करूँगा एंड डेफिनेटली फुलफ़िल करूँगा। कहीं ना कहीं बहुत सैड एनर्जीज मुझे आपके पर्सन की मिल रही है। इंतज़ार था कहीं ना कहीं आपके पर्सन को उस टाइम का कि कब वो टाइम आएगा जब आपकी लाइफ में डेफिनेटली एकदम से फैसला ले लेंगे कि आपकी लाइफ में कम बैक होना चाहते हैं। और कहीं ना कहीं आज इस पर्सन का जो इंतज़ार है वो ख़त्म हो गया। कहीं ना कहीं गाइस मुझे इसमें आपकी भी एनर्जीज मिल रही हैं कि आपका भी इंतज़ार आज ख़त्म हो गया कि अपने पर्सन को लेकर के आप बहुत ज़्यादा कहीं ना कहीं लॉन्ग टाइम से फोकस आपका सिर्फ और सिर्फ अपने रिलेशन की तरफ था कि प्रे करते थे गॉड से, यूनिवर्स से कि आपके जो पर्सन है वो आपकी लाइफ में जल्द से जल्द वापस आ जाए। तो कहीं ना कहीं गाइस मुझे लग रहा है बहुत ज़्यादा अपने पर्सन को लेकर बहुत ज़्यादा ट्रू फीलिंग्स में जो थे, आपने उनके साथ बहुत काइंडनेस दिखाई पास्ट में, आपने उनकी बहुत भलाई के बारे में सोचा या फिर कहीं ना कहीं इस पर्सन को आज फील हो गई है इन सारी चीज़ें, सब चीज़ें जो है आपके पर्सन आज समझने लगे हैं, बहुत ज़्यादा चीज़ों को समझ रहे हैं कि हाँ आप बहुत ज़्यादा शायद इनको कहीं ना कहीं इनकी परवाह करते हो, इनके लिए लविंग फीलिंग्स भी हैं। इसलिए आज आपके पर्सन जो है ना बैक टू बैक सारी एनर्जीज में ऐसी ही मुझे नज़र आ रहा है कि आपको कोई कमिटमेंट देना चाहते हैं, प्रपोजल देना चाहते हैं। कहीं ना कहीं बहुत सारे केसेस में मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि आपसे शायद मैरिज भी करना चाहते हैं, बिकॉज आपकी लाइफ में अभी फॉर एवर के लिए कम बैक होना चाहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा पाँच कुछ चीज़ें हैं जो आपके पर्सन जिनको सोच सोच के दुखी भी हो रहे हैं, इमोशनल भी हो रहे हैं, बट क्योंकि आपकी लाइफ में कम बैक हो रहे हैं तो मुझे बहुत ज़्यादा जो आपके पर्सन की हैप्पी एनर्जीज आ रही है। सो आई होप आपके साथ में tarot card reading है वो रेजोनेट की हो। आपके करियर को लेके कुछ एनर्जीज लूँगी मैं। सो, मैं फ्यू एनर्जीज आपके करियर को लेके देख लेती हूँ कि क्या कुछ एनर्जीज मुझे आज आपके करियर को लेकर के आ रही है। अगर आपको करियर की रीडिंग देखनी है तो आप देख सकते हैं। And let's see what are the energies for your career. Okay, career में किसी चीज़ को लेके अगर आप बहुत लॉन्ग टाइम से परेशान हो रहे थे अपने करियर में, अगर आप कोई डिसीजन लेना चाहते थे, कोई न्यू बिजनेस स्टार्ट करना चाहते थे, या फिर आप अगर वेट कर रहे हो अपने एग्जामिनेशन के किसी रिजल्ट का, तो हो सकता है आप थोड़ा सा श्योर नहीं हो, या फिर आपको थोड़ा सा किसी बात को लेकर के मुझे लग नज़र आ रहा है कि आप यहाँ डर हो डर गए हो, या फिर आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि आपने एफर्ट्स तो बहुत सारे करे थे, न जाने रिजल्ट कैसा आएगा। तो कहीं ना कहीं गाइस मुझे यहाँ पे बहुत अच्छे फ्रूटफुल रिजल्ट आपको मिलता हुआ नज़र आ रहा है। एंड वो जो रिजल्ट मिलने वाला है गाइस, कहीं ना कहीं आपकी मेहनत का होगा, आपकी हार्डवर्क का होगा। जैसा आपने हार्डवर्क किया है, जैसी आपने मेहनत करी है, जितनी डेडिकेशन से आपने मेहनत करी है, उतना ही सुंदर आपका रिजल्ट कहीं ना कहीं आपका इंतज़ार कर रहा है आपकी लाइफ में। किंग ऑफ पेंटिकल्स की कार्ड की एनर्जीज है गाइस। ये जो पर्सन इस कार्ड में दिखाई दे रहा है ना, ये वो पर्सन है जिसके पास आज सब कुछ है। जो भी ये पर्सन चाहता था, जो कुछ भी इसने ड्रीम्स में देखा था अपने करियर को लेकर के, जो कुछ भी इसने सोचा था अपने करियर में, जो ये करना चाहता था, आप जो भी अपने करियर में चाहते हो, जो कुछ भी, वो कहीं ना कहीं आपको मिलने वाला है, बिकॉज आपने बहुत हार्डवर्क किया है। अगर आपने हार्डवर्क किया है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं सक्सेस है आपका वेट कर रही है, फ्यूचर में एनर्जीज मिल रही है। फ्यू मोर एनर्जीज को लूँगी मैं आपके करियर में, आ, क्या कुछ एनर्जीज हो सकती हैं। ओके, स्ट्रेंथ, स्टेबिलिटी का कार्ड है कहीं ना कहीं। स्ट्रेंथ आपका वेट कर सकती है, आपको स्ट्रेंथ मिल सकती है। हो सकता है आपको कोई फाइनेंशियल मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है ग्रोथ हो सकती है आपको, या फिर अगर आप जॉब चेंज करना चाहते हो, या फिर आप किसी आपको एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन कर रहे हो, या फिर आ, अपने फाइनेंस को लेकर अगर आप बहुत ज़्यादा ऐसा लो फील करते हो कि आपको अपनी फाइनेंशियल जो कंडीशन है आप उसे कहीं ना कहीं स्ट्रांग बनाना चाहते हो, बेटर बनाना चाहते हो, बिकॉज आप कर सकते हो। आप एक ऐसे पर्सन हो जो ये सारी चीज़ों को कम ट्रू कर सकता है अपने ड्रीम्स को। तो कहीं ना कहीं wow guys, ace of swords की एनर्जीज है, ग्रोथ आपका इंतज़ार कर रही है, सक्सेस आपका इंतज़ार कर रही है, बस आपको आ, मेहनत करनी है एंड बहुत अच्छी तरीके से डेडिकेशन के तरी डेडिकेशन से आपको हार्डवर्क करना है। कहीं ना कहीं जो अपकमिंग टाइम है मुझे जो नज़र आ रहा है आपके करियर को लेके वो बहुत ज़्यादा सुंदर है। मन में हो सकता है आपके डर हो किसी चीज़ को लेकर के कि जो चीज़ें हैं क्या वो कम ट्रू होंगी भी या नहीं होंगी, बट कहीं ना कहीं जो रिज़ल्ट है वो बहुत पॉजिटिव निकल के आने वाला है। सो आई होप आपके साथ में tarot card reading है वो रेजोनेट की हो। Till time take care, have a nice day.